तो हम इस्टार्ट करने वाले हैं तो कि असे पहले मैं आपको वटा दूँ कि हृस्ट समयस्ट की स्कारी क्लाशिस कराई तो आप जो बाहीं बहाइँ या जो कौई भी जिसको भी नीड है आप उसको उससे share कर सकते हैं हमारे जो first year के first semester के जो chapters है उनको काफी सारे काफी हद तक important topics वगएरा हमने करा दिया है first year के first semester के तो आई lecture first हमने करा दिया है जिसमें हमने agriculture economics की basis चिज़े देखी थी कि agriculture economics है क्या ठीक है उसका world कहां से आया वो definition वगएरा और कुछ definitions थी कौन-कौन से scientist ने दी है जो important है वो देखा था आज हम lecture second पढ़ने वाले हैं जिसमें कुछ topics कवर करने वाले हैं एंड हाँ एक बात और कि आप हमारा telegram channel जो हमारा इस channel का name है उसी से ही हमारा telegram channel ग्रूप बना हुआ है उसको आप join कर सकते हैं उस पे आपको latest information मिलती रहती है और notes भी मिल जाते हैं तो चले start करते हैं फस्स topic जो हैं आज हमारे होने वाले हैं तो desire, इच्छा, need, हमारी जरूरत, demand जो हमें चाहिए, low of demand and type of demand यह कुछ topics हैं जिनको आज हम करने वाले हैं जो topics हैं हमारे क्या होते हैं कि desire क्या होता है, इच्छा होती है desire एक word है क्या होता है desire, हमारी इच्छा होती है अब वो इच्छा हमारी किसी भी चीज़ के लिए हो सकती है ठीक है हो सकती है भी ऐसा, हो सकता है हो सकता है कि जो हमारी desire है, जो हमारी इच्छा है, वो हमारी किसी भी चीज के लिए हो सकती है, ठीक है, तो क्या है, simply क्या है, simply हम क्या कह सकते हैं, कि जो desire है, वो किसको refer करती है, किसी भी एक person की wish को, कि कोई person है, उसकी इच्छा क्या होगी, किसी भी एक particular commodity के लिए, तो desire के definition क्या होगी desire simply refers to the mere which of a person to have a particular commodity एक particular commodity जिस person के पास है उसकी कोई भी इच्छा को refer करता है desire इच्छा को refer करता है इसका मतलब क्या होता है इच्छा need का मतलब क्या होता है जरूरत अब need क्या होती है जब हमारी कोई इच्छा होती है जब हमारी कोई इच्छा होती है when you have desire तो you have enough resources for a particular commodity than it's a need क्या कहते है कि हमारी कोई इच्छा है लेकिन हमारे पास जो श्रोत्र हैं जो resources है या कोई भी implements है वो क्या है इक proper मात्रा में है लिमिटेड है तो फिर क्या होगा कि हमारी कुछ जरूरत है और उस जरूरत को पूरे करने के लिए हमारी कुछ जरूरत है होंगी क्योंकि हमारे पास जो resources है वो क्या है लिमिटेड तो इसकी definition क्या हो जाती है when you have desire and you have enough resources for a particular commodity then it is a need यह क्या होती है हमारी need जरूरत अब आगे बात करते हैं demand जब हमारे पास कोई इच्छा होती है किसी भी चीज के लिए और कहा गया है कि enough resources होंगे chewy तो हम ready होते हैं कि कोई भी shorts को pay करने के लिए थीक्यां अपने कोई भी इच्छा के लिए अपने किसी भी results को पे करने के लिए होते हैं कि हमारे पास माली जई कोई श्रूरत है ठीक है वो हमारे लिए बहुत जरूरी है और हमेरी कुछ और इच्छा है तो हम उसको इच्छा को पूरी करने के लिए हम अपने उस रोत्र को उस रिसोर्सिस को जो हमारे लिए इंपोर्टेंट है हम उसको पे कर देंगे नहीं करेंगे यह होता है डिमांड किसी चीज की डिम वह बाइसां करते हैं कि लौब टिमांड क्या हुता है कि लौफ दिमांड हमें बताता है कि जो डिमांड है और जो किसी भी थिंग के प्राइस हो हम पर डालते है नेगेटिव रिलेशन कैसे कि माली जी हमें कुछ कोई तो अरोत जो डिमांड है वहमारी इतनी पकी है की कुछ भी कर सकते हैं उसके लिए कुछ बीड़िस गदम भी कर सकते हैं ग्राइटिफ किसी वह चालेगए उसलेगा कर Ó डाउन तो उसकी डिमांड क्या हो जाएगी डाउन हो जाएगी अगर प्राइस हाई होंगे तो जबी तर डिमांड हाई होगी अगर प्राइस ही कम हो जाएंगे तो क्या सुचेंगे लोग की भई नहीं यह जो चीज है यह भोतमंदी है तो कुछ नहीं है इसमें जब प्राइज जो है किसी चीज के घट जाते हैं तो उसकी डिमांड बढ़ जाती है और जब किसी चीज के प्राइज जो है वो घट जाते हैं तो क्या होता है डिमांड बढ़ जाती है और अगर प्राइज ज होगा इक तो प्राइब और से घ्राइब्ध होगा कौन-कौनसी ही दिमांड होगी एक तो पैसे भी घ्र। प्राइब्भ से यागा कुन सा दर्इब्ध दिमांड चलतई बठाए पैसे घ्र और इनकम से भी एक क्वुट डिमांड होगा कौन सा धराइफड डिमांड छलो अब बात कर लेते हैं हमारे next topic की विए आप क्या है कि subject क्या-क्या मैटर करता है हमारी economics के लिए कि क्या-क्या क्या क्यों सा subject जो हमारी economics इसके लिए मैटर करता है चीक़ और क्यों-क्यों सी modern approaches है, कौन-कौन से traditional approach और modern approach, दो approaches दिये गए थे, ठीक है, traditional approach और modern approach इसको हम price theory बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, price theory इसको हम क्या बोलते हैं, income theory याद रखना, इसको price theory बोलते हैं, इसको income theory बोलते हैं इसके बाद हम बात करते हैं कि traditional approach जो है वो चार चीजों पर वर्ड करता है पहला है conception conception second है production third है exchange conception, production और exchange and fourth आता है distribution fifth है हमारा public finance चाह होता है fifth हमारा public finance अब इन पाचों के बारे में पढ़ लेते हैं हमारा फिफ्ट है इस पाची जो पर वर्ड करता है conception, production, exchange, distribution और public finance अब production क्या होता है production होता है creation of utility utility का creation करना creation of utility ये क्या होता है production किसी भी utility का creation करना मतलब किसी की भी इच्छा को क्या देना जनम देना जैसे कि आस्क्रीम खाने की हमारी इच्छा होना यानि कि आस्क्रीम वाला क्या करता है आस्क्रीम वाला आस्क्रीम बेखने आता है क्या करता है हमारे अंदर उसकी creation of utility यानि कि उसके प्रति क्या रूटाता है यानि कि खाने के लिए हमारे अंदर क्या जागरूत करता है वह utility खाने की इच्छा को पैदा करता है यह होता है production आगे बाद करते हैं सेकेंड था हमारा प्रोडक्शन के बाद कंशेप्शन रह गया, ये फर्स्ट था प्रोडक्शन, कंशेप्शन होता है, कंशेप्शन होता है, प्रोसीज ओफ, सैटिस्फाइइं, बीकेंड की इन्सान की इच्छा को पूर्ती करना, यानि की इच्छा को पैदा करना तो प्रोडक्शन में आ जाएगा, और consumption का मतलब है कि इच्छा को पैदा करने वाली चीज बनाना, जिसकी ice cream अब exchange आता है, exchange किया होता है, किसी भी चीज को खरीदना और पेचना जिसकी ice cream को खरीदने, जिसकी मैं ice cream को खरीदने वाला हूँ और ice cream बेचने वाला क्या है, seller, तो खरीदना और बेचना क्या, smart, exchange, buy और selling थर्ड आता है, distribution, ठीक है, distribution का मतलब होता है, कि share of any product, किसी भी product को share करना जैसे कि, example है, मैंने अपना, जो मैंने ice cream लिये, वो मैंने किसी और को भी खिला दी, तो अपने product को क्या क्या क्या, मैंने share किया, अब ये भी 3-4 तरह से होता है, ये जो share का work होता है, जिसको मैंने क्या कहा था, अभी, ये क्या होता है, हमारा distribution, ठीक है, ये क्या होगा, rent, wages, interest, profit, rent क्या होगा, for pay, reward of land, ठीक है, reward of land, wages क्या होगा, labor, reward of land, इसका होगा, land का, इसी तरह से ये जो second वाला wages किसका होगा, reward of labor का reward होगा, इसी तरह से ये जो interest है, ये किसका reward होगा, ये होगा, हमारा capital income का, income, इसी तरह से जो profit होगा, वो किसका होगा, reward of organization, कि मतलब किसी भी factory को क्या होता है, मुनाफ़ा, ठीक है, अब बात कर लेते हैं, पांच वी की public finance की, public finance क्या होता है, public finance होता है, कि सारे public के revenue, जितना भी public पर खर्चा होगा, जितने भी public का income है, उसके बारे में बात कौन करती है, सारा, बात करती है, government, सारा वर किसका होता है, government का, ये public finance में आता है, ठीक है, आगे समझे होगा, आप इसके हम बात, हम बात कर लेते हैं, modern approach की, modern approach मैंने बताया था, income theory होती है, first of all तो, ठीक है, ये हमारी micro भी बोलते है, ये हमारी micro होती है, ये allocation of resources, individual के resources को क्या करती है, allocation, decision, जो है, वो individual लेते हैं, जिसे की household, farm, यानि कि मैंने वो बताया था न, कि 5000 रुपे आपको दिये गए हैं, और आपको सी से सारा खड़ चकरना है, तो decision कोन ले आगा, जो घर का मालिक होगा, ठीक है, ये भी आगे समझ में, इसके बाद है, ये micro, ऐसे काम करती है, अगर macro की बात करें, तो resources जो है, वो सभी जगा, एक जगा नहीं, सभी जगा, सारी जगा पर allow कर देते हैं, यहाँ पर जो सारे decisions हैं, वो एक ही जगा पर सारे एक साथ मिल कर लेंगे, वो micro होगा, ठीक है, जो कैसे, जैसे की सारी income, या फिर national income, या फ अपने according, और उन सारी फेक्ट्रियों का एक decision ले रहा है, सारी फेक्ट्रियों का decision, एक मालिक ले रहा है, कई के जगा खोल रखी है, ठीक है, तो वो किस में आएगा, macro modern approach में, और micro में कौन सा आएगा, कि हमारा कोई घर है, उसके घर का सारा ख़र्चा कौन समाल ला है, एक एक आडमी, छीक है, यहां लेता है हमारा माइक्रो मे नहीं, समझ है ता मालिक लेक्रियों, एक और चीज बात कर लेगते है, Factor Of Production प्रोडेक्शन M- 4 प्रोडेक्शन M- siis just want an action production करना है तो क्या होगा G- उस प्रोडेक्शन के लिए union surtout factor home- l and기 जरॺत होगी फटिलाइजर की जरॺत होगी बीज की जरॺत होगी फडिलाइजर की जरॺत होगी शिचाइखी जरॺत होगी इस Remå को minutes के production के लिए कि तो क्या होता है transformation off input to into output यानकी input से output के तरफ क्या होता है transformation.. वह किसमें आता है एब बात करते है Factor of production क्या होते है sheet और weight Cheat से weight बनना, input से output निकलना, weight होगा what output निकलागा, समझ में है, यानि की ? जोân seed है वह input है आउटपुट क्या दे रहा है वो हमको wheat दे रहा है तो production क्या होता है कि जो भी हमें एक input factors क्या होंगे land, seed, fertilizer, irrigation, labor, capital land, labor, capital, organization और उसका organization का management ठीक है आप देखो land fixed factor, natural and good factor कैसे होते हैं जो land है वो एक fixed factor है और gold का दिया हुआ है factors जो होंगे production के वो क्या क्योंगे पहली तो होगा land भूमी वो एक fixed है natural है और gold का दिया हुआ है और यह अपनी original form में पाया जाता है यह होगी land की इसकी fertility अलग-अलग होती है अलग-अलग जगा पे और reward of land किसको बोलते है रेंट को यह हमने पढ़ाता है reward of land distribution में आता है किसको बोलते हैं रेंट को हम इसकी भूमी की किसी भी चीज को change नहीं कर सकते हैं जो naturally होगी जैसी होगी second क्या आता है हमारा labour labour में क्या होता है labour हमिश्य एक pride factor होता है ठीक है उसको हम एक जगा से दूसरी जगा पर ले के जा सकते हैं यह क्या होता है highly perishable होता है ठीक है वो work करेगी तो उन्हें पैसे मिलेंगे work नहीं करेगी तो उन्हें पैसे नहीं मिलेंगे ठीक है यह क्या होता है यह हमारा week barking power होती है इनके पास क्योंकि यह कैसे होते है परकिशेबल यानि कि अगर इन्होंने कहा कहीं पर जाकर कि मैं इतने ही पैसे लूँगा इतने से कम पैसे में काम नहीं करूँगा और हमने उसे नहीं रखा तो उसका क्या हुआ पूरा दिन खराब गया reward of labor किसको बोलते हैं wages को reward of labor जैसे reward of land किसको बोलते हैं rent को reward of labor किसको बोलते है wages को ठीक है it is a labor यह mobile है but less mobile है mobile तो है लेकिन यह less mobile है मतलब हुई से यह चल फिर तो सकती है इस labor को कहीं भी लेके जा सकते है लेकिन पास पास दूसरे देश में तो एक देश की लेबर को नहीं लेकर जा सकते हैं, सिर्फ कहां लेकर जा सकते हैं, दूसरे विलेगिस में लेकर जा सकते हैं, ठीक है, और लोकलेटी लाइव होती है, लेबर की, यानि की लेबर क्या है, वो, अगर हम बाइचांस उसे लेकर जा सकते हैं जो कि जो language होगी वो labor की और जो दूसरे state है उसकी क्या होगी different different होगी ठीक है समझ में आया क्या होती कि एक्टिफ एक्टर होती है ठीक है और अगर हम यह क्या होती है कि अगर वर्क करेगी तो इसको पैसा मिलेगा और अगर यह वर्क करने में जादा पैसा मांगती है और हमने कहा कि नहीं हमने नहीं करवाना वर्क तो इनका पूरा दिन वेस्ट जाता है और यह एक मोबाइल है मो लेके जा सकते हैं लोकल व्लेजिस में ही क्योंकि यह बाहर के व्लेजिस की लेंग्वेज पहचाने में इनको बहुत दिक्कत होगी तो ही लेबर है और रिवार्ड ओफ लेवर किसको बोलते हैं वेजिस को और रिवार्ड ओफ लेंड किसको बोलते हैं रेंट को अब बात करत जब हमारे पास पैसा आता है तो हम उसके किस के लिए यूज करते हैं कि आगे को production किया जा सके यह हमारे एक wealth का साजन है है नहीं wealth का ही तो साजन है ठीक है और इसी wealth को हम क्या लेकिन जो capital है वो सारी हमारी wealth होंगी लेकिन सारी wealth हमारी capital नहीं होंगी ठीक है reward of capital किसको बोलते है interest को इसको हम कहीं भी लेके जा सकते है ठीक है और ये हम work करें ना करें ये जब भी हमें आईगी ठीक है wealth consumer और capital consumer जैसे की wheat, rice, cloth, food capital जैसे की machinery मशीन तो हमारी चलती रहती है वही मशीन तो हमारी चलेंगी ही ये capital में आता है consumer wheat, rice, cloth, food जो consume होते हैं ठीक है समझ में आगए आप capital का भी system इसके बाद बात कर लेते हैं organization organization में सारे जो factors हैं वो क्या होते है organization या फिर management बोल सकते हैं सारे factors इसी में managed होंगे सारे functions ठीक है कि कहां पर कौन सी मतलब कैसे कैसे functions होने चाहिए कैसा कैसा innovation होना चाहिए कैसे कैसे choice होनी चाहिए कैसे कैसे location होना चाहिए कैसे कैसे लोगों को work करना चाहिए ये सब किसमें आएगा organization में ठीक है प्राइस प्राइस चार चीज आती हैं कंशेप्शन प्रोडक्शन एक्स्चेंज डिस्ट्रिबूशन और पॉब्लिक फाइनस इसमें क्या आती है इसमें हमारा सारे मतलब दो लेवल पर वर्क होता हैं का लिस डिस्टिजन ले रहा हैं और आप मुश्च पढ़ाता प्रोडक्शन क्या होता है उसके इन्पूट और नेल लेबर के шт 내려 kurai जो होता होता है निक्स्ट वीडियो में ठीक है और डॉंट सब्सक्राइब डॉंट फोर्गेट तो सब्सक्राइब इस चैनल